यदि आज आप ये वीडियो लास्ट तक देख लेते हैं, अगर आपका सब्जेक्ट भूगोल यानी कि जियोग्राफी है, तो मैं आपको बता दूं सिर्फ और सिर्फ इस वीडियो से आपके 40 से 45 नंबर क्लियर हो जाएंगे 100%। तो आज की इस वीडियो के अंतर्गत दोस्तों हम बात करने वाले हैं जो हमारे BA 3rd semester के जो छात्र हैं, जिनके आने वाले दिनों में परीक्षा है, ठीक है, भूगोल की या फिर जियोग्राफी की और अन्य सब्जेक्ट की भी है, तो उसके लिए भी मैंने सिलेबस से पूरा का पूरा बता रखा है। तो आज की इस वीडियो हम जियोग्राफी के सिलेबस के बारे में बात करेंगे, जिनको थर्ड सेमेस्टर की परीक्षा देनी है। हालांकि अन्य जो हमारे को अन्य जो मतलब कि फर्स्ट सेमेस्टर के या फिर सेकेंड सेमेस्टर के छात्र हैं वो भी देख सकते हैं, उनके लिए भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन खासकर थर्ड सेमेस्टर वालों के लिए, ठीक है। क्या क्या आपकी परीक्षा में आएगा, कहाँ कहाँ से प्रश्न पूछे जाएंगे, आपको क्या क्या तैयार करना है, सारी ए टू जेड जानकारी हम आपको बताने वाले हैं, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण वीडियो अगर आप लास्ट तक देखें तो मैंने आपको पहले बता दिया 40 से 45 नंबर 100% आपको यहीं से मिलेंगे, ठीक है। भूगोल जियोग्राफी, ठीक है, यहाँ पर हम सिलेबस के बारे में बात करेंगे, यानी कि प्रश्न कहाँ कहाँ से आएंगे, किस किस पॉइंट से लिए जाएंगे, और सिर्फ और सिर्फ जो आपका सिलेबस है वो 8 यूनिटों में डिवाइड है, ठीक है। तो एक एक यूनिट हम समझेंगे, उसके बाद, अ, उसी में से प्रश्न आपकी परीक्षा में बनने वाले हैं। तो पहला यूनिट है पर्यावरण पारिस्थितिकी और पारिस्थितिकी तंत्र की अवधारणाएं और घटक। पर्यावरण और आपदा प्रबंधन में भारतीय पारंपरिक ज्ञान, पर्यावरण पारिस्थितिकी, ठीक है, और पारिस्थितिकी तंत्र की अवधारणाएं घटक, ये तैयार कर लीजिए आपकी परीक्षा में पारिस्थितिकी तंत्र से जुड़ा, अवधारणाओं से जुड़ा, ठीक है, 100% आपकी परीक्षा में 10 से 12 नंबर के प्रश्न आएंगे। आज तैयार कर लीजिए, आपका जब पेपर होगा तब आप बताइएगा कि हाँ ये सर प्रश्न नहीं आएगा। मैं आपको गारंटी दिला रहा हूँ यहाँ से प्रश्न आएगा। तो फर्स्ट यूनिट से कम से कम आपके परीक्षा में 10 से 12 यूनिट के प्रश्न आएंगे। वो अति में आ सकते हैं, लघु में आ सकते हैं, विस्तृत में आ सकते हैं, लेकिन आपको तैयार करना है कि पारिस्थितिकी तंत्र की अवधारणाएं और घटक। इंटरनेट पे डालिए क्वेश्चन और आंसर आप पढ़ लीजिए। जब सीरीज आएंगी तो आप उसमें से पढ़िएगा, बुक है तो अच्छी बात है, उसमें से भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। और पर्यावरण आपदा, ठीक है, आप सभी को मालूम है कि आपदा जो होती है वो कभी किसी को बताकर नहीं आती हैं, ठीक है, संकेत हो जाते हैं जो भी हमारे वैज्ञानिक लोग हैं उनको। और उसके प्रबंधन क्या है, जैसे कि मान लो बाढ़ आ गई आपके यहाँ, ठीक है, तो उसके प्रबंध क्या है, क्या व्यवस्था आप करेंगे, उसके बारे में यहाँ पर लिखना है। भारतीय पारंपरिक ज्ञान, ठीक है, उसमें भारत जो भारतीय इंडियन जो ज्ञान है वो किस प्रकार उसमें काम करेगा, ठीक है। तो ये कुल मिला के इसके बारे में लिखना है, ठीक है। पारिस्थितिकी, ठीक है, पर्यावरण पारिस्थितिकी तंत्र और पर्यावरण और आपदा प्रबंधन।
अब यूनिट हम सेकेंड पे आ जाते हैं। यूनिट सेकेंड में आएगा जैव विविधता और इसका संरक्षण सतत, ठीक है, सतत विकास। तो जैव विविधता से जुड़ा क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आएगा, इसकी तो मैं यहाँ पर अगला गारंटी नहीं ले रहा हूँ, लेकिन जैव विविधता पे जुड़ा क्वेश्चन आपकी परीक्षा में लघु या विस्तृत उत्तरीय में प्रश्न आने ही आने वाला। कुल मिला के चार से पाँच नंबर का प्रश्न आएगा जैव विविधता से भी जुड़ा, ठीक है, इसको तैयार कर लीजिएगा। उसके उसके बाद हम आ जाते हैं थर्ड यूनिट पे, यानी कि तीन नंबर यूनिट पे। तो यहाँ पर लिखा है कि वनों की कटाई, मिट्टी का कटाव, मिट्टी की थकावट, मरुस्थलीकरण, वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, ठोस कचरे का निपटान। यानी कि जो बहुत सारा कचरा हो जाता है उसका जो निपटान, मतलब कि वो किस प्रकार से नष्ट किया जाता है एक स्थान पे दूसरे स्थान ले जाकर, ठीक है, उसके बारे में। जो वनों की कटाई हो रही है उससे क्या दुष्प्रभाव पड़ रहा है पर्यावरण पे, मिट्टी के कटाव पे, ठीक है, मिट्टी की थकावट को लेकर, मरुस्थलीकरण, पर्यावरण, वायु प्रदूषण जो हो रहा है, आप सभी को मालूम है कि बहुत सारी, आप सभी को मालूम है कि ऐसा ही घर शायद, शायद बाकी होगा जिस घर में बाइक ना हो, ठीक है। और लगभग लगभग तो अब सबके यहाँ पर फोर व्हीलर, यानी कि आप सभी को मालूम है कि चरपहिया जिसको बोलते हैं वो भी अवेलेबल है, ठीक है। खासकर जो आपका वायु प्रदूषण है, ठीक है, ओके, ये आपको कहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है, शहरों में ज़्यादातर, ठीक है। जल प्रदूषण, जल क्यों, मतलब कि इसकी बहुत, आप सभी को मालूम है कि बहुत सारा जो कचरा है वो नदियों में गिराया जाता है, ठीक है, और अच्छे अच्छे उसमें गिराया जाता है, मतलब कि जो आपके नहर होते हैं या फिर नदी होती हैं या फिर सागर होते हैं, ठीक है, या समुद्र होते हैं, ठीक है, उसमें क्या जाता है जिससे जल बहुत प्रदूषित होता है, जिससे इम्पैक्ट बहुत पड़ता है पर्यावरण पे। तो वायु प्रदूषण के मुख्य कारण क्या है, इसके रोकने के उपाय, जल प्रदूषण के मुख्य क्या कारण है, इसके रोकने के उपाय, ठीक है, जो कचरा होता है उसको किस प्रकार निपटाना चाहिए, यानी कि उसको मतलब नष्ट करना चाहिए, उसके बारे में लिखना है, ठीक है। तो कुल मिला के ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट आपका यूनिट है, इसको तैयार कर लेंगे तो आप लोग को कम से कम यहीं से पंद्रह नंबर के प्रश्न आने वाले हैं। यूनिट नंबर थर्ड से, यानी कि यूनिट नंबर तीन से पंद्रह नंबर के प्रश्न करीब करीब आएंगे, देख लेना चाहे परीक्षा में, ओके। अगला प्रश्न है, सॉरी अगला यूनिट है कि चार नंबर यूनिट की गंगा कार्य योजना, बाघ परियोजना, टिहरी बांध और नर्मदा घाटी परियोजना, ठीक है। तो टिहरी बांध, बांध से भी जुड़े प्रश्न आएंगे। गंगा कार्य की जो योजना है उसके बारे में लिखना है, बाघ परियोजना जो चालू है उसके बारे में, टिहरी बांध के बारे में, नर्मदा घाटी की जो परियोजना है उसके बारे में लिखना है। तो गंगा और नर्मदा के बारे में तैयार कर लीजिएगा, कुल मिला के पाँच छः नंबर का प्रश्न फंस जाएगा आपकी परीक्षा में, ठीक है।
ओके, अगला है unit number five. Unit number five में आएगा जलवायु परिवर्तन का विज्ञान, जलवायु परिवर्तन को समझना, ग्रीन हाउस गैसों और ग्लोबल वार्मिंग, यानी कि जलवायु परिवर्तन के बारे में, ठीक है, ग्रीन हाउस यानी कि गैसों के बारे में और जलवायु परिवर्तन के बारे में, ठीक है, आपको लिखना है। ये प्रश्न आपकी परीक्षा में आएंगे, ठीक है। ओके, यूनिट नंबर फाइव में तो कुल मिला के इसमें से भी पाँच, चार पाँच नंबर के प्रश्न आ जाएंगे यूनिट नंबर पाँच से भी करीब करीब, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं यूनिट नंबर सिक्स की ओर। यूनिट नंबर सिक्स हम यहाँ पर ये दो हैं, यहाँ पर पहले हम ये इग्नोर करेंगे क्योंकि ये थोड़ा गलती से टाइप हो गया यहाँ पर। यूनिट नंबर सिक्स पे हम यहाँ पर ध्यान देंगे। वैश्विक जलवायु मूल्यांकन, आईपीसीसी, जलवायु परिवर्तन के प्रभाव, जलवायु परिवर्तन, परिवर्तन पर राष्ट्रीय कार्य योजना, यानी वैश्विक, ठीक है, ग्लोबल जो आपका है, वैश्विक जलवायु मूल्यांकन आईपीसीसी, जलवायु परिवर्तन के प्रभाव क्या हो सकते हैं, प्रभाव के बारे में लिखना है। जलवायु परिवर्तन पर राष्ट्रीय कार्य की योजना किस प्रकार है वो आपको लिखना है, ठीक है, किस प्रकार से जलवायु परिवर्तन पर राष्ट्रीय कार्य की योजना किस प्रकार रखी गई है इसके बारे में लिखना है, ठीक है। ये सारे जो आपके टॉपिक हैं, जो आपके यूनिट हैं, इन सभी का जो उत्तर है आपको आसानी से इंटरनेट पे अवेलेबल है। यूनिट सिलेबस हम बता रहे हैं, इनको सर्च कर लीजिएगा इंटरनेट पे, आपको आसानी से सब पूरा डाटा मिल जाएगा। और आपकी अपनी वेबसाइट भी है क्वेश्चन पेपर डॉट कॉम, वहाँ पर भी मैं कोशिश करूँगा कि इन सभी यूनिट वाइज जो क्वेश्चन आंसर वहाँ पर डाल दूँगा, जिससे आप लोग पढ़ने में आसानी होगी, ठीक है। तो यहाँ से आएंगे करीब करीब आठ से दस नंबर के क्वेश्चन यूनिट नंबर छः से। यूनिट नंबर सेवन यानी कि सात, आपदा जोखिम, जोखिम, भे घता, आपदा प्रकार, आपदा प्रबंधन, आपदा प्रबंधन चक्र। तो आपदा जोखिम से जुड़ा क्वेश्चन भी आएगा, आपदा के प्रकार के बारे में आएगा, आपदा के प्रबंधन के बारे में भी आएगा और आपदा प्रबंधन चक्र से भी जुड़ा क्वेश्चन फंसने वाला। तो ये भी बहुत ही टॉप और इम्पॉर्टेंट यूनिट है, इसको भी तैयार करना आपको, ठीक है, सेवन नंबर, ठीक है। अगला है एट नंबर, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और सबसे ज़्यादा प्रश्न आपको, अ, करीब करीब यूनिट नंबर एट से ही देखने को मिलेंगे मेरे अकॉर्डिंग। बाढ़ सूखा से जुड़ा क्वेश्चन आएगा, चक्रवात से जुड़ा क्वेश्चन आएगा, भूकंप से जुड़ा क्वेश्चन आएगा, भूकंप कैसे आता है, क्या इसकी प्रक्रिया होती है, इसके रोकने के क्या मतलब कि बचने के क्या उपाय हो सकते हैं, क्यों आता है, कैसे आता है। सुनामी के बारे में लिखना है, भूस्खलन के बारे में लिखना है, रासायनिक और परमाणु आपदाएं जो होती हैं, ठीक है, उसके बारे में लिखना है। आपदाओं के दौरान क्या करें क्या ना करें, जैसे कि बहुत सारी जो नेचुरल जो प्राकृतिक आपदाएं होती हैं, ठीक है, वो अचानक आती हैं, तो आप सभी वालों को उसमें क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए वो सारी आपको इसमें लिखना है। जैसे कि बाढ़ सूखा, ठीक है, बाढ़ आ गई तो आपको बाढ़ आपदा आ गई तो इसके दौरान आप क्या करें क्या ना करें।
चक्रवात हो गया, ठीक है, आ गया तो उसमें आप क्या ना क्या करें क्या ना करें। भूकंप आ गया तो उसमें क्या करें क्या ना करें। सुनामी आ गई तो उसमें क्या करें क्या ना करें, ठीक है। इसी तरह जो भी यहाँ पर आपको जो प्राकृतिक जो आपदाएँ हैं वो आने पे आप क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, ये सारी चीज़ें के बारे में आपको पढ़ना है और यही सारे प्रश्न आपकी परीक्षा में क्लियर क्लियर आने वाले हैं। तो इसी आठ यूनिट में आपका पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर बनने वाला है। अगर आप ये आठ यूनिट तैयार कर लेते हैं तो गारंटी के साथ कहता हूँ आपको परीक्षा में कोई भी फेल नहीं कर सकता। तो आज ही से आप लोग अपनी तैयारी करना प्रारंभ कर दीजिए। सारे प्रश्नों का उत्तर आपके ग्लोबल पे, गूगल पे मिल जाएगा। आप सभी की परीक्षाएं रिटर्न होने वाली हैं, लिखित, तो आपको ये नहीं सोचना है कि हम थोड़ा बहुत एग्जैक्ट क्वेश्चन का आंसर लिखेंगे तभी हमको नंबर मिलेंगे। आप बना बना के भी लिखेंगे, थोड़ा बहुत जानकारी रहेगी तब भी आपको पूरे नंबर मिलेंगे, क्योंकि ये रिटर्न एग्जाम होने वाला है, ठीक है। इस बात को आप ध्यान रखें, ठीक है। तो अगर आपको और इसी तरह अन्य किसी सब्जेक्ट का आ, सिलेबस चाहिए तो कमेंट में बताएं। फिलहाल लगभग लगभग सभी क्वेश्चन, लगभग सभी सब्जेक्टों का हमने सिलेबस बता दिया है, जाके हमारे चैनल पे आप देख सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।